करकार जो है माप कोई एक हम लों कर नहीं की पबढ़ीक एक सेन न्यूज जंता के आवाज में आप सभी को स्वागत है आज लोंग उपायुक्त कारले में दरना दे रहे हैं दरना किसीच का दे रहे हैं पहले इन लोग से जान रहें उसके बाद आप लोगों को बताएंगे कि कि जारकन में जो सरकारी बस चलती है उसमें जो बीपेली लोग है उन लोग का जो भाड़ा है उसमें 50% का पत्रकार किये हैं लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुआ पत्रकार किये थे खरीब 6 महीना पहले हम लोग किये थे लेकिन आभी तक कोई सुनवाई नहीं हुआ पत्रकार किया है लेकिन ये लोग का बात को सुनवाई नहीं हुआ तो आज ये लोग को दरना पे बैठना पड़ रहा है आगे हम सर से बात करेंगे ये राष्टी जन सिवक समेती के दोरा जो की सरकारी बसों में 50% अरचन का बात किया जा रहा है मतलब किराया मापी का बात कि जा रहा है जनता के लिए बहुती अच्छा हित के बात ये लोग उठा रहा है जो की राष्टी जन सिवक समेती सर और थोड़ा कुछ इसमें आप विस्तार पूर्भक बताएं सकता है इसमें क्या है कि जो गरीब लोग है उन लोग को सोहलियत होगा कहीं बाहर जाने के मायने रखता है इसी लिए जो है उनलों को 50% कटोती उनलों का होना चाहिए हमारा नाम हुआ आसिस मोखर जी हम राष्ट्य जनसिवा समीति अध्यक्ष हुए अभी हम लोग आगे इसी परकार हम लोग बात करेंगे कि आप लोग बहुत एच्छी मुद्दा के बात पर उठ सब्सक्राइब लेकिन आप लोग जारकार में बीपियल वला लोग के लिए 50% शूट का बात कर रहे हैं किस परकार से बात कर रहे हैं कहां तक किसको बता रहे हैं लोग इसमें मुख्यमंत्री जी को आपन दे दिये हैं पत्रचाय के द्वारा और छे मैना हो गया लेकिन हम कोई जबाब नहीं आया इसलिए हम लोग उपायुत महोदवी के संक्ष धन्ना पर बैठे हुए है और फिर भी अगर नहीं माना गया बात तो हम लोग आगे अंदोला और पढ़ेगा और जरुवत पढ़ा तो आमरा नंसर में भी बैठेंगे हम लोग लेकिन हम लोग अंद स्वार्थी स्वार्थ से कुछ नहीं कर रहे हम लोग जो करें गरीब दंता के लिए कर रहे हैं जो सोशित पीडित लांचित है जो दाना दाना के लिए मोहतार है लाल काड से घर चल रहा वो राची जाने में कोई अपसत्त देजेगा 250 उर्पिया लेकिन एक गरीब आजमी इसका बेटी राची में भरती है वो कहां से लाएगा और हम लोग चाहते हैं कि गरीब लोगों पर लागू हो जिसका माज़न होगा लाल काड आई परवान परत्र और बीपिल काड यह सब लागू हो यह सब रिचे देदेगे राष्टी जन सिवा समित्री की महासर्ट जिव गनिस दास बिलकुल यह लोग का मुद्दा बोर जयाय जय काय की जीसी साब से वीपिल काड बादारी बहुत लोग को यातरा करने में परिशानी होती है और लोग को अगर किराया माप होता है तो लोग का बहुत सारा सपोर्ट मिलेगा आगे भी हम लोग सर से बात करेंगे बताईएगा कि यह जारकन का किस हिसाब से अप लोग सरकार को जुकाना चाहते हैं हम सरकार को जुकाना नहीं चाहते हैं यह लोगतांतरिक देश है और हमारा बात को माना जाएगा और हम जो बैठे हैं आज धरना में यह हमारा संग्विदानिक अधिकार है और जनता के हित में किराया माफी जो है 50% धारकों के लिए यह मानना है कि हमारी मांग को मानेंगे और अभी तक तो नहीं माने हैं और लगबग 6 माने से हम लोग कंटिनीव इस पर लगे हुए धरना अभी आज दे रहे है जुरत पड़ेगा तो हम लोग करेंगे और लोग तादिक परकिया के ताहर जो भी हमारी अधिकार है उनका हम सब jako करेंगे और अपना हम लेकर हें आपलोग अभी देखा जाब जनसंक्या में कमी है तो आपलोग पदिदकार स्वरूड आए हैं कि आप लोग का और भी जनसंक्या आने का उमीद है आगे हमारा नाम हुआ गौतम मुकर जी हम राष्टे जनसेवा समीथी के उपाध्यक्ष हैं और 1999 से हम जनता के हीत में अपना काम करते हैं और हम अपना अधिकार को पूर्ण रूप से लेंगे और सरकार हमें खुशी से देगी और हम अपना मांग को मनवाही लेंगे यह हमारा पू मतलब भाड़ा मुख्थ मुख्थ करने के लिए लोग बोल रहे हैं यह लोगका कायना है कि यह बहुत आजीव मतलब देखा जाय तो अच्छा मांग है गरीब जोहर दनेवाद